हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल फार्मिंग सेमूलेटर यूटूब चैनल पर आप सभी मित्रों को मुकेश यादों का प्यार भरा नमस्कार मित्रों आज मैं प्याज और लहसुन के भाव लेकर आया हूँ इंदोर मंदी के अनुसार वार हे गुरुवार 28 अक्टूंबर का दिन है तोस्तों प्याज में लगातार उठा पटक जारी है और आने वाले समय में क्या होगा कितना रेट बढ़ेगा या फिर रेट इस्तिर रहेंगे या फिर होगे कम दोस्तों जल्दी हूँ लेकर आने वाला हूँ आपके अपने इस यूटूब चैनल पर एक इसी रिपोर्ट जो आपको इस पश्ट और सही से जो है मार्गदर्सन दे सकती है प्याज के विशाई में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूँ कि प्याज आज इंदोर मंदी में क्या रहा और कितने उठा पटक देखने को मिली दोस्तों जिन किसान भाईयों से मेरा निवेदन है कि आप अगर इस यूटूब चैनल पर पहले बार आए हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है लालकसर में आप लालकसर का बटन दबा कर उपर आई बेला इकन को फ्रेस कर लें ताकि मैं जब भी कोई ऐसी वीडियो ड जो है वीडियो नहीं डाल रहा था दोस्तों काफी वियस था मेरी जो तबियत खराब होने के कारण थोड़ी गरबढ हो गयती तो मैं इस कारण इस यूटूब चैनल पर वीडियो नहीं अप लोड़ कर सका तो दोस्तों सभी मितरों से मैं शमा चाहूंगा कि मैं आपको दो तो देख लेते हैं आज के इंदुर मंडी के भाव क्या रहें दोस्तों आज प्याज की आवग जो रही 40,000 कटों से 50,000 कटों के बीच में रही महीं सूपर माल की बात करूं तो 2100 से 2400 रुपे जो है की सूपर माल विका एवरेज माल की बात करे तो 1600 से 2000 रुपे विका गोल दोस्तों कहीन कहीन अभी जो प्याज की बात की जाए तो मंदी का दोर चालू है कहीन कहीन काफी भाव में गिरावट देखने को मिली है और लहसन की बात करें तो आवक रही 4000-5000 कट्टो की फुल गोला माल जो है 5000-6000 रुपे विका है एवरेज लड़ु माल की बात करो तो 3500- कुंटल के हिसाब से विका है और मिदियम की बात करें तो 2500-300 रुपे विका है और बारिक लहसन की बात करें तो 1800-200 रुपे के सम्थिंग विकी है तो दोस्तों ये थी आज की इंदुर मंदी के भाव मिलता हूं अगले नेस्ट वीडियो में जब तक के लिए जय जवान जय किशान